नवस्कार आप सभी दर्शकों को सबसे पहले तो मेरी राहुल भोच की तरफ से इद की हार्दिक्षुप कामना है इद मुबारक चलिए दोस्तों अब मुनवर को कैसे मिल रही है इदी मुनवर आजमा घर के अंदर दो ऐसी क्राउट जो की इद को सेलिब्रेट करते हैं ऐसे मैं अब आप लोगों को बताना चाहता हूँ एक जरूर इंपोर्टेंट बात सेट पर से बवाल अपडेट चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टेग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो दनादन कर लीजे और हाँ फेस्बुक पे भी अगर आप मुझे फॉलो करते हैं टेली हजाना को तो वीडियो को शेयर कीजिए सब्सक्राइब फॉलो कीजिए और लाइक कीजिए दोस्तों मुनवर फारुकी की अगर बात करें तो मुनवर को इस दिन का बेस सबरी से इंतिजार है लाइव में हम लोगों ने देखा था कि मुनवर में इद से जुड़ी हुई काफी अपनी यादे शेयर भी करी प्रिंस नरुला के साथ आजमाने भी करें और आज आजमा मस्त बंठन के बैठी हुई है गप्पे शप्पे मार रही है रेड कलर का सूटूट पैंड के शिस लुकिंग प्रिटी ब्यूटिफुल वही मुनव क्या राहू जरा खुल के बताओ तो आप लोगों को बता दो दोस्तों तो इद स्पेशल मनाया जा रहा है जिसके तहत यहां पर इदी दी गई है मेकर्स के द्वारा और मेकर्स ने समान प्रोवाइड किया है जिसमें शीर खोर्मा का समान बनाने के लिए जो सेवियां होती है दूद होता है ड्राइफ फ्रूट्स होते हैं खोया होता है इन सब को प्रोवाइड किया गया है साथी साथ खाने का लजीज ते लजीज व्यंजन का और्गनाइज किया है मतलब कि उन्होंने समान लाकि दे दिया है यह लोग खुद पकाएंगे चिकन मतं यह वह पलाना दोस्तों लेकिन एंड टाइम पर कैंसेल हो गया लेकिन रश्मी देशा है आने वाली थी इस इद स्पेशल में सेवहियां लेकर और घरवालों का मुझ मीठा कराने वाली थी मुनमबर को इदी मिलने वाली थी दोस्तों आपको क्या है कहना ज़रूर बताएं आग जो गेस्ट आएंगे किस उद्देश्यों से आएंगे यह सब मैं आपको बताऊंगा सेट पर से सारी बावाल अबडेट सिर्फ और सिर्फ मेरे पास राहुल भोच के पास देखते रहे टैली घजाना इंस्टेग्राम मुझे फॉलो करना ना भूलें आरे एच योल पी एच ओचे बाबाए